दोस्तों, Target Study IQ के आज के शानदार वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे फरवरी 2022 के कुछ सेलेक्टेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत ही सेलेक्टेड क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस किए जाएंगे। पहला क्वेश्चन यहाँ पर बना है कि हाल ही में आपने एक न्यूज़ देखी होगी कि बिल गेट्स को पाकिस्तान में सम्मानित किया जा रहा है, तो उसको लेकर क्वेश्चन क्या बनेगा वो समझते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में किसे पाकिस्तान के दूसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान, जिसका नाम है हिलाल ए पाकिस्तान, से सम्मानित किया जाएगा, किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि Bill Gates. Option number D will be the right answer. तो this is very important question, Bill Gates इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक चीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि पाकिस्तान के द्वारा दिए जाने वाला जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है उसका क्या नाम है। अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। तो इसका एक फ़ोटो देखेंगे दोस्तों, ये वाला फ़ोटो आप सभी ने देखा होगा जिसमें कि बिल गेट्स को पाकिस्तान में सम्मानित किया जा रहा है और ये पाकिस्तान का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जिसको बोलते हैं हिलाल ए पाकिस्तान। तो यहाँ पर बिल गेट्स का फ़ोटो आपको दिख रहा है और इसके बारे में और भी चीज़ें जानेंगे जो कि रिलेटेड स्टैटिक जीके का पार्ट होंगी। ये जो सम्मान है बिल गेट्स को पाकिस्तान के अंदर पोलियो को समाप्त करने में मदद करने के लिए प्रदान किया गया है। बिल गेट्स का एक फाउंडेशन चलता है जिस फाउंडेशन का नाम है Bill and Melinda Gates foundation. इस फाउंडेशन के द्वारा इस, अ, पो-, पोलियो, पोलियो को इरेडिकेट करने का प्रोग्राम चला जा रहा है, जिसकी वजह से ये अवार्ड दिया गया है। अब इसमें जो बिल गेट्स हैं उनकी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट के बारे में जानेंगे। इसके सीईओ का नाम है सत्या नडेला। अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है। इसका जो मुख्यालय है वो अमेरिका में स्थित है। माइक्रोसॉफ्ट के अध्यक्ष का नाम है जॉन डब्ल्यू थॉमसन, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में कौन अपने प्रथम श्रेणी के मैच में तिहरा शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं? तो अपने पदार्पण मैच में ही तिहरा शतक लगाने वाले प्लेयर कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा Sakibul Gani. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। और तिहरा शतक लगाकर इन्होंने रिकॉर्ड भी बना दिया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा साकिबुल गनी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें आप देखोगे तो आपको सकीबुल गनी का फोटो भी दिख रहा होगा, जिन्होंने अपने पहले ही पदार्पण मैच में तिहरा शतक लगा दिया है, जिसमें कि आप देख सकते हो लिखा है कि Bihar's boy became the first ever player to score a triple century on his first class debut. ठीक है, तो पहले ऐसे प्लेयर बने जिन्होंने आते ही तिहरा शतक लगा दिया है। ये बिहार से बिलोंग करते हैं, ये भी आपको याद रखना है।
अक्सर आपने एग्जाम में देखा होगा कि स्पोर्ट्स में क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपको एक ट्रॉफी का नाम दे दिया जाएगा और पूछेगा कि बताओ ये ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है। तो यहाँ पर देखिए क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी, ये तीन स्पोर्ट्स ऐसे हैं जिसकी ट्रॉफी सबसे ज़्यादा पूछी जाती है। तो इसमें आप देखोगे क्रिकेट से संबंधित कौन-कौन सी ट्रॉफियां हैं जो कि एग्जाम में पूछी जाती हैं। C K Naidu trophy, Deodhar trophy, Duleep trophy, G D Birla trophy, Irani cup, Sheesh Mahal trophy and Vijay Merchant trophy, ये सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके बाद में आ जाता है आपका फुटबॉल से संबंधित कौन-कौन सी ट्रॉफियां जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। उसमें हो गया आपका डूरंड कप, इसके बाद में हो गया रोवर्स कप, संतोष ट्रॉफी। बहुत बार एग्जाम में आपने देखा होगा संतोष ट्रॉफी पूछा जाता है और इसका आंसर लोग गलत करके चले आते हैं। इसके बाद में आता है आपका एक सुब्रोतो कप, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। अगर हम लोग हॉकी की बात करें तो हॉकी में आप, आपका आ जाएगा आगा खां कप, ध्यानचंद ट्रॉफी और नेहरू कप कॉमा रंगा स्वामी कप, ये सभी हॉकी से संबंधित ट्रॉफियां हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसको आप लोग अगर एक बार देखकर जाएंगे तो क्वेश्चन के सही होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। अगला टॉपिक है हमारा, अगला जो क्वेश्चन बनेगा बनेगा एक रिसेंट में लॉन्च करी गई किताब के ऊपर जो कि रविंद्रनाथ टैगोर की लाइफ पर है। तो क्वेश्चन बनेगा a history of history of Sri Niketan Rabindranath Tagore Rabindranath Tagore's pioneer work in rural construction. तो ये जो पुस्तक है इसके लेखक का नाम क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा Uma Das Gupta. Option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा उमा दास गुप्ता, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस पुस्तक का एक फ़ोटो भी अगर आप देखोगे तो इसमें देखो लिखा है अ हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन और इसमें रविंद्रनाथ टैगोर का फोटो भी आपको दिख रहा होगा। अक्सर एग्जाम में ये टॉपिक पूछा जाता है। अगर हम इस क्वेश्चन की स्टैटिक जीके के पार्ट की बात करें तो रविंद्रनाथ टैगोर के जीवन से जुड़े हुए बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में हर दूसरे तीसरे एग्जाम में आपको रिपीट होते दिखेंगे। जैसे कि रविंद्रनाथ टैगोर ने कौन से यूनिवर्सिटी की स्थापना करी थी, तो आंसर हो जाएगा विश्व भारती की स्थापना करी थी। इसके बाद में क्वेश्चन बन जाएगा कि रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य का नोबेल पुरस्कार कौन से ईयर में दिया गया था, आंसर हो जाएगा 1913 में दिया गया था। इसके बाद में क्वेश्चन है कि किस पुस्तक के लिए रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था, आंसर हो जाएगा उनकी बहुत ही फेमस पुस्तक है जिसका नाम है गीतांजलि। और अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि बताओ गीतांजलि किसके द्वारा लिखी गई है, तो आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। तो गीतांजलि इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में क्वेश्चन आता है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में रविंद्रनाथ टैगोर ने किस वर्ष नाइटहुड का समर्पण कर दिया था, तो 1919 की ये घटना थी, तो 1919 इसका राइट आंसर हो जाएगा।
इसके बाद में आता है कि टैगोर जी ने किस पत्रिका का संपादन भी किया है, तो आंसर हो जाएगा बंग दर्शन। इस इनका देहांत कब हुआ था? तो 7 अगस्त 1941 को इनका देहांत हो गया था। ये सभी क्वेश्चंस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और हमारे इस क्वेश्चन में आपको क्वेश्चन के नीचे ही आपको स्टैटिक वाला पार्ट भी मिल जाएगा जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन आता है कि हाँ, कौन सा राज्य 20 फरवरी को अपनी स्थापना दिवस मनाता है। अगर आपने रिसेंट में कुछ एग्ज़ाम देखे होंगे जिसमें कि राज्यों की स्थापना दिवस के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, साथ ही साथ में आपको राज्य और उनकी स्थापना दिवस वाले जो क्वेश्चन है ये क्रॉस मैचिंग वाले क्वेश्चंस में भी पूछे जा रहे हैं। तो 20 फरवरी को दो राज्य जिनका नाम है मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश, इन दोनों की ही स्थापना दिवस मनाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें आप देख सकते हैं ये फोटो भी है Arunachal Pradesh statehood day and Mizoram का जो स्टेटहुड डे है वो सेम दिन पड़ता है, यानी कि 20 फरवरी को ही दोनों राज्यों का स्टेटहुड दिवस जो है मनाया जाता है। अब अगर हम लोग अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो एक क्वेश्चन रिसेंट में एक पूछा गया था कि बताओ the land of the rising sun, उगते हुए सूरज की भूमि कौन कहा जाता है? तो अरुणाचल प्रदेश को उगते सूरज की भूमि यानी कि land of the rising sun के नाम से जाना जाता है। अरुणाचल प्रदेश जो है ये भारत का कौन सा राज्य है? तो ये भारत का चौबीसवां राज्य बना था। ये भारत का चौबीसवां राज्य बना था। अच्छा, एक चीज़ आप लोग कमेंट करके बताएं, क्योंकि वो चीज़ एग्जाम में बहुत पूछी जाती है कि भारत का बाईसवां राज्य कौन सा बना था? भारत का बाईसवां राज्य कौन सा बना था? अब इसमें मिजोरम के बारे में देख लेते हैं कि मिजोरम जो है ये भारत का तेईसवां राज्य बना था। कौन सा? ये भारत का ट्वेंटी थर्ड यानी कि तेईसवां राज्य बना था। मिजोरम की कैपिटल है एजवॉल ऐजवॉल। मुख्यमंत्री का नाम है जोर मथंगामा, राज्यपाल का नाम है कंभमपति हरि बाबू और इसकी एक झील है जिसका नाम है तम दिल झील। ये एग्जाम में हाल ही में पूछी गई थी। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस कंपनी को भारत की सबसे भरोसेमंद सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी के पुरस्कार से नवाजा गया है, यानी कि India's most trusted public sector company के रूप में किसको चुना गया है? आंसर हो जाएगा Coal India Limited, option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। Coal India Limited option number D सही हो जाएगा, जिसको हाल ही में इंडिया की सबसे ज़्यादा ट्रस्ट किए जाने वाली पब्लिक सेक्टर कंपनी के रूप में चुना गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोल इंडिया लिमिटेड एक महारत्न कंपनी है और इसका जो मुख्यालय है ये कोलकाता में स्थित है। इसके सीईओ का नाम है प्रमोद अग्रवाल। साथ ही साथ में स्टैटिक जीके में एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए भारत में महारत्न कंपनीज की संख्या कितनी है, तो आंसर हो जाएगा इस समय 10 महारत्न कंपनीज हैं। जो अलग से एग्ज़ाम हो रहे हैं कई, उनमें से क्या होता है कि इन 10 महारत्न कंपनीज में से नाम दे दिए जाएंगे और आपसे पूछा जाएगा कि बताओ इनमें से कौन सी कंपनी एक महारत्न कंपनी नहीं है, तो ये भी एग्ज़ाम में आपसे पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि डेलॉयट 2022 CXO sustainability report के अनुसार भारतीय व्यवसाय जलवायु परिवर्तन के लिए चिंता में कौन से स्थान पर आया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि भारत इस लिस्ट में पांचवें स्थान पर आया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं लिखा है Indian businesses rank fifth in their concern for climate change. Climate change के कंसर्न में भारत को पांचवें स्थान पर रखा गया है, तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि फिफ्थ इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में दिवस वाला क्वेश्चन बनता है कि विश्व चिंतन दिवस वर्ल्ड थिंकिंग डे कब मनाया जाता है? तो ये जो दिवस है ये हर साल 22 फरवरी, कब मनाया जाता है? 22 फरवरी को ये दिवस हर साल मनाया जाता है, जिसका नाम है वर्ल्ड थिंकिंग डे, विश्व चिंतन दिवस। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं वर्ल्ड थिंकिंग डे हर साल 22 फरवरी को मनाया जाता है। 22 फरवरी को ये दिवस हर साल मनाया जाता है। और दिवस की बात चली है तो इसका थीम भी हमको पता होना चाहिए। वर्ष 2022 के लिए इस दिवस की थीम है our world our equal future. इसका थीम आप लोग याद रखिए क्योंकि ऐसे दिवस के क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं जिनका कोई एक थीम होता है। अगला क्वेश्चन बना है कि वर्ष 2022 का जो शीतकालीन ओलंपिक है जो कि रिसेंट में कंडक्ट किया गया था और बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा था क्योंकि एक डिस्प्यूट हो गया था जिसकी वजह से भारत ने इस इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए मना कर दिया था। तो क्वेश्चन बनेगा कि वर्ष 2022 का जो शीतकालीन ओलंपिक है जो जो कि अभी समाप्त हुआ है, कौन से देश में आयोजित किया गया था? तो आंसर हो जाएगा कि इस शीतकालीन ओलंपिक को बीजिंग चाइना में आयोजित किया गया था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही साथ में इसमें शीतकालीन ओलंपिक से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे जिसके लिए अलग से एक वीडियो मैं आपके लिए बनाऊंगा। अगर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे।
इस शीतकालीन ओलंपिक को 4 फरवरी से 20 फरवरी 2022 तक आयोजित किया गया है। अब इसमें पहले स्थान पर कौन सा देश रहा है? तो नॉर्वे देश जो है इसमें पहले स्थान पर है, जिसने कुल सैंतीस पदक जीते हैं। दूसरे स्थान पर आता है आपका जर्मनी, जिसने कुल मिलाकर 27 पदक जीते हैं। और अगर भारत की बात करी जाए तो भारत की तरफ से कोई भी डिप्लोमेट्स नहीं गया था। इसमें भारत की तरफ से सिर्फ एक प्लेयर गए थे जिनका नाम है आरिफ खान। ठीक है, तो आरिफ खान ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, जिन्होंने कोई भी पदक यहाँ पर नहीं जीत पाया है। दोस्तों, जो लोग हमारा Monthly current affairs खरीदना चाहते हैं, जैसे कि जनवरी महीने का जो PDF है उसको लॉन्च कर दिया गया है, उसको खरीदने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, वहां से आप खरीद सकते हैं। इसके अलावा अगर आप ईयरली current affairs लेना चाहते हैं वर्ष 2021 का, तो उसको खरीदने का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहां से आप उसको खरीद सकते हैं। Thank you for watching this awesome video.